हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? iOS 17.1.2 का stable version एप्पल ने Update Release किया था कल रात को और ये वीडियो बना रहा हूँ सुबह। और इसका जो साइज़ है 524 MB मेरे iPhone 15 के अंदर है और मेरे iPhone 13 के अंदर जो है 349 MB। तो आपकी device के अकॉर्डिंग जो इसका साइज आपको देखने मिल जाएगा। अगर आपके पास प्रो, प्रो मैक्स है 15 या 14 तो लगभग जो है 500 से 600 MB तक देखने मिल सकता है। लेकिन इस जगह पे किसी किसी को जो है थोड़ा ज़्यादा भी देखने मिल सकता है अगर पुराना वर्जन के अंदर आप है, जैसे iOS 17.1 या iOS 17, तो इस जगह पे थोड़ा साइज आपको ज़्यादा देखने मिल सकता है। लेकिन अगर iOS 17.1.1 से अपडेट करेंगे तो लगभग 500 से 600 MB के आसपास इसका साइज आपको देखने मिल जाएगा। तो ये अपडेट एप्पल ने जो रिलीज़ किया है, क्या इसके अंदर नया फीचर है, क्या है चेंजेस और कौन-कौन सा बग फिक्स किया है, आइए क्लिक करके चेकआउट करेंगे। और डाउनलोड से पहले जो इसका बिल्ड नंबर था ट्वेंटी वन बी नाइन्टी वन और स्टोरेज जो अवेलेबल था हंड्रेड जी बी और मॉडेम फर्मवेयर one dot twelve dot zero two. और डाउनलोड के बाद क्या इसका मॉडेम फर्मवेयर, क्या है बिल्ड नंबर, वो भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो डाउनलोड के बाद इसका जो बिल्ड नंबर है twenty one B one zero one और स्टोरेज की बात करें तो दो तीन सौ एम बी जो है स्टोरेज कम हो गया। और मॉडेम फर्मवेयर की बात करें तो मॉडेम फर्मवेयर बिल्कुल सेम आपको देखने मिलेगा, इसके अंदर कुछ भी चेंज नहीं है। और ये अपडेट आपको आईफोन, आईपैड और मैक के लिए ही रिलीज़ किया है, जो stable version, not beta. अगर आप लोग सोचेंगे भाई ये बेटा वर्जन, तो भाई बेटा वर्जन नहीं है, stable version जो iOS 17.2 से पहले और एक अपडेट एप्पल ने रिलीज़ किया है, क्योंकि इसके अंदर जो है सिक्योरिटी अपडेट है। और इस अपडेट के अंदर अगर नए फीचर नए चेंजेस की बात करें तो भाई इस अपडेट के अंदर ना तो कुछ नए फीचर ऐड किया, ना तो कोई नए चेंजेस है। इसके अंदर ओनली सिक्योरिटी अपडेट है जो वेब किट के जरिए से, जिसके अंदर आईपैड मैक दोनों के अंदर भी सेम मेंशन किया है। तो इसके अंदर कुछ नए फीचर नए चेंजेस नहीं। और इस जगह पे अगर bug fixes की बात करें तो भाई इस जगह पे कुछ बग जो है फिक्स नहीं किया, क्योंकि इस जगह पे कुछ मेंशन ही नहीं किया एप्पल ने, ओनली सिक्योरिटी अपडेट। तो इस जगह पे क्लियर ही देख सकते हैं जो इंपॉर्टेंट सिक्योरिटी फिक्सेस, तो रिकमेंड है ऑल यूजर्स जो इसको जरूर अपडेट कीजिए। तो अगर आप लोग iOS 17.1.1 पे है तो iOS 17.2 का stable version देखने मिल जाएगा, तो ज़रूर इसको अपडेट कर सकते हैं, क्योंकि एक सिक्योरिटी बैचेस एप्पल ने लाया है, सिक्योरिटी अपडेट इसको करना चाहिए। iOS 17.1.2 का अगर आपने इंस्टॉल किया और कोई भी ऐप्स के अंदर आपको लैग या हैंग इस तरह का कुछ देखने मिल रहा है या ऐप क्रैश देखने मिल रहा है, तो जाइए ऐप स्टोर के अंदर और इस तरह से स्वाइप कीजिए। स्वाइप करने के बाद जितने भी ऐप्स है आपका इस जगह पे अपडेट आ जाएगा, पूरी की पूरी अपडेट कर लेना। और इसके बाद अगर स्टोरेज बग की बात करें तो भाई स्टोरेज बग तो नहीं है, पहले भी चेक किया और एक बार इस जगह पे मैं चेक कर लेता हूँ, तो देख सकते हैं इस जगह पे स्टोरेज बग नहीं है, बिल्कुल क्लियर है। और इस जगह पे जो है बहुत सारे यूजर्स को अपना वाईफाई से रिलेटिव इशू देखने मिल रहा था, जो वाईफाई कनेक्ट डिसकनेक्ट, जो सबसे ज़्यादा जो है iPhone 14 Pro, iPhone 15 Pro के अंदर, और इसके अंदर जो है स्विच ऑफ स्विच ऑन की एक प्रॉब्लम देखने मिल रहा था ऑटोमेटिकली। तो इस तरह का जो बग है इस जगह पे एप्पल ने सॉल्व नहीं किया। और इस जगह पे अगर आप लोग कहेंगे क्या भाई इसको ग्रीन स्क्रीन का जो इशू था वो सॉल्व किया है या नहीं, तो फाइनली ग्रीन स्क्रीन का जो इशू है सॉल्व नहीं किया। तो इस जगह पे अगर आप लोग पुराना आपके पास device है iPhone 13 Pro, 13 Pro Max, तो इसके लिए थोड़ा वेट कीजिए, इसके लिए भी एक फॉलो वीडियो लाऊंगा, उस जगह पे आप लोग देख के कर सकते हैं, क्योंकि फ़िलहाल अभी तक ग्रीन स्क्रीन का इशू जो है देखने नहीं मिला। और इसको अपडेट तो किया है अभी थोड़ी देर पहले। और इसके अंदर battery बैकअप की बात करें तो battery बैकअप ठीक ही देखने मिल रहा है, लेकिन ओवर हीटिंग और जो है battery ड्रेन का इशू वो मुझे देखने नहीं मिल रहा है। तो इस जगह पे आप लोग चाहे तो इसको अपडेट कर सकते हैं, नहीं तो इस जगह पे आप स्किप भी कर सकते हैं और फॉलो वीडियो के लिए आप लोग वेट कर सकते हैं। बाकी परफॉर्मेंस की बात करें तो भाई परफॉर्मेंस ठीक ठाक ही है, इसके अंदर कोई भी मुझे लैग, हैंग या इस तरह का जो है कुछ इशू देखने नहीं मिल रहा है। और इस जगह पे जो है इसका बेंचमार्क चेक करते हैं, क्या बेंचमार्क के अंदर परफॉर्मेंस निकल गया है। तो इसका जो सिंगल कोर है इस जगह पे आप देख सकते हैं, सिंगल कोर है 2601, मल्टी कोर है 6588। और मल्टी कोर की बात करें तो मल्टी कोर का जो परफॉर्मेंस वो भी काफ़ी ठीक ही निकल गया है, 22,791। तो पुराना अपडेट से जो है बेटर आपको देखने मिल जाएगा। पुराना अपडेट के अंदर 21,000 ही था, तो इस जगह पे 700-800 जो है स्कोर अच्छा ही निकल गया है। तो इसके अंदर जो है आप गेमिंग भी सही तरीके से कर सकते हैं और ओवर हीटिंग का जो इशू वो भी नहीं देखने मिलेगा, क्योंकि स्कोर काफ़ी अच्छा निकल गया है। तो iOS 17.1.2 के अंदर कुछ नए फीचर, कुछ नए चेंजेस नहीं, ओनली सिक्योरिटी अपडेट है। तो आप लोग चाहे तो ज़रूर इसको अपडेट कर सकते हैं, नहीं तो आप लोग एक दो दिन तक स्किप भी कर सकते हैं। उम्मीद है इस वीडियो को देख के आपके लिए यूज़फुल लगा होगा। अगर इस वीडियो को देख के आपके लिए यूज़फुल लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन कॉल पर रखिए। जब मेरा वीडियो आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.